नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel the great Indian coin collection में।
दोस्तों, आपने जो देखा अभी तक कि मैंने बताए हैं सिक्के, उनके बारे में जाना है कि कौन से ऐसे सिक्के हैं जो आज की डेट में तो आपको कम पैसे में मिल जा रहे हैं, बट फ्यूचर में वो काफ़ी ज़्यादा रेयर हो जाएंगे और उनकी कीमतें बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगी। मैं उन्हीं के बारे में आपको बता रहा हूं अपने इस वीडियो में। तो जो आपने सिक्के जाने उन्हीं के आगे मैं और कुछ सिक्के, क्योंकि पिछला वीडियो जो है वो बहुत लंबा हो गया था तो इसलिए मैं उसको वहाँ पे फिनिश कर दिया था। अब आगे उसी के आगे के मैं सिक्कों के बारे में आपको बताने वाला हूँ, तो वो आप सिक्के जान लीजिए, वो सिक्के जो फ्यूचर में काफ़ी रेयर हो सकते हैं, बट आज आप उनको आसानी से कलेक्ट कर सकते हैं, आम चलन से भी ये सिक्के आपको मिल सकते हैं। तो चलिए हम शुरू करें आज का अपना ये वीडियो। उससे पहले अगर आपने अभी तक भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए, जिससे हमारे जो आने वाले वीडियो हैं उनका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, ये जो सिक्का आप देख रहे हैं सामने, ये वर्तमान में तो आपको अभी बहुत ज़्यादा कीमती नहीं दिख मिलेगा। अभी तो ये सिक्का आपको कम कीमत में ही मिल जाएगा, बट फ्यूचर में ये सिक्का भी काफ़ी ज़्यादा रेयर होने वाला है और काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिटर्न देने वाला है। ज़रूरी है कि वो कौन सी मिंट मार्क का सिक्का है, क्योंकि ये सिक्का भी तीन मिनटों से जारी किया गया था। तो ये आपको जानना ज़रूरी है कि कौन सी मिंट का सिक्का आपको कलेक्ट करके रखना है जो फ्यूचर में आपको अच्छे खासे पैसे दिलवा दे सकता है। पहली चीज़ तो ये जान लीजिए कि ये food and environment F A O series का सिक्का है जो उन्नीस सौ नवासी में 1989 में जारी किया गया था ये सिक्का। बात करें अब हम ये सिक्के का जो स्पेसिफिकेशन है क्या है, वो सिक्के में मेटल यूज़ किया गया है कॉपर निकल, वेट है सिक्के का सिक्स ग्राम, साइज है सिक्के का ट्वेंटी सिक्स एम एम और शेप है सिक्के का सर्कुलर। सिक्के के ओवर साइड की तरफ अगर आप देखेंगे तो आपको ओवर साइड में जो अशोक स्तंभ है मिड में बना हुआ नजर आएगा। उसके नीचे हिंदी में सत्यमेव जयते तथा डिनोमिनेशन वन बना नजर आता है। उसी के नीचे हिंदी में भारत रुपया तथा इंग्लिश में इंडिया रुपी लिखा हुआ नजर आता है। सिक्के का जो रिवर्स साइड है, रिवर्स साइड में अगर आप देखेंगे तो आपको जो हिंदी में विश्व खाद्य दिवस, खाद्य एवं पर्यावरण, फूड एंड इन्वायरमेंट इंग्लिश में और वर्ल्ड फूड डे इंग्लिश में लिखा हुआ नज़र आता है। मिंट मार्क और मिंटिंग ईयर भी लिखा हुआ नज़र आपको इस पर दिखाई दे देगा। अब हम बात करते हैं कि ये सिक्का आपको कौन सी मिंट का कलेक्ट करके रखना है, कौन सी मिंट का सिक्का आपको फ्यूचर में अच्छे खासे पैसे दिलवा सकता है। तो ये देखेंगे तो ये आप सामने जो देख रहे हैं ये यूएनसी कंडीशन का एक सिक्का है। तो आप भी कोशिश करिएगा यूएनसी कंडीशन का सिक्का आप अपने कलेक्शन में शामिल करने का। कौन सी मिंट मार्क के साथ में आपको सिक्का कलेक्ट करना है। तो ये मैंने आपको पहले बताया था कि तीन मिनट, तीन मिनट जो हैं जिनसे ये ढाला गया था, बॉम्बे, हैदराबाद और नोएडा। बट आपको कलेक्ट कौन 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 सी मिनट का करना है, कलेक्ट करके आपको रखना जो है वो नोएडा और हैदराबाद। जी हाँ, नोएडा और हैदराबाद मिंट का सिक्का आपको कलेक्ट करके फूड एंड एनवायरनमेंट वाला रखना है, जो आपको फ्यूचर में अच्छे पैसे दिलवा सकता है। नोएडा और हैदराबाद में भी नोएडा मिंट का सिक्का जो हो, नोएडा मिंट का सिक्का आपको काफ़ी ज़्यादा पैसे अच्छे दिलवाएगा। उसमें नोएडा और हैदराबाद में भी मैंने आपको बताया कि जो नोएडा मिंट का सिक्का है वो आपको अच्छे पैसे दिलवा देता है। हैदराबाद मिंट का सिक्का अगर आप लेना चाहेंगे तो फाइन कंडीशन में इस समय आपको दस रुपये से लेकर के यूएनसी कंडीशन में ये सिक्का आपको सत्तर अस्सी रुपये में या सौ रुपये तक भी कुछ लोग बेचते हैं, मगर आपको सत्तर सत्तर रुपये में ये मिल जाएगा। बट अगर आप नोएडा मिंट का सिक्का लेना चाहते हैं तो वो आपको फाइन कंडीशन में पच्चीस रुपये से लेकर के यूएनसी कंडीशन में दो सौ, ढाई सौ रुपये या तीन सौ रुपये तक भी लोग इसके मांग रहे हैं। तो आप कोशिश करिएगा ज़्यादा से ज़्यादा अगर आपको नोएडा मिंट का सिक्का आपके कलेक्शन में शामिल रहे तो ज़्यादा अच्छी बात है। हैदराबाद मिंट का भी सिक्का आप शामिल कर सकते हैं जो आपको फ्यूचर में अच्छे रिटर्न देने वाला है। तो ये नोएडा मिंट का सिक्का अगर आपके कलेक्शन में होगा तो आपको भविष्य में मिलेंगे अच्छे खासे रिटर्न। बट कोशिश करिएगा यूएनसी कंडीशन का सिक्का ही शामिल करें। अगर आम चलन से बिना पैसे के आपको ये मिल जाता है तो कोई भी कंडीशन का सिक्का हो आप अपने कलेक्शन में शामिल कर सकते हैं। पैसे लगा करके शामिल करना हो तो यूएनसी कंडीशन का ही सिक्का शामिल करिएगा। मेरी राय तो यही है जो आपको भविष्य में, क्योंकि यूएनसी कंडीशन के सिक्के कम मिल रहे हैं, भविष्य में वो और ज़्यादा कीमती हो जाएंगे। दोस्तों ये जो सिक्का आप सामने देख रहे हैं जो कि वर्तमान में तो आपको अभी कम कीमत में मिल जाएगा, मगर भविष्य जो है इस सिक्के का बहुत ही ज़्यादा अच्छा और कह सकता हूँ शानदार होने वाला है, क्योंकि ये सिक्का भविष्य में हो जाएगा रेयर और बहुत ही ज़्यादा कीमती। जी हाँ, ये है वन रुपी का कॉमेमोरेटिव coin जो जारी किया गया था कॉमनवेल्थ पार्लियामेंट्री कॉन्फ्रेंस की थीम पर उन्नीस सौ इक्यानवे नाइनटीन नाइन्टी वन में जारी किया गया था ये वाला सिक्का। बात करें इस सिक्के को कौन सी मिंट से कलेक्ट करना है आपको, तो ये सिक्का सिर्फ एक ही मिंट से जारी किया गया था और मैं बता देता हूँ वो मिंट है बॉम्बे मिंट। जी हाँ, एक ही मिंट से जारी किया हुआ है ये सिक्का। बट ज़रूरी चीज़ है कि कितने पैसे में अभी आप इस सिक्के को ले सकते हैं जो फ्यूचर में आपको अच्छे रिटर्न देगा। ये नहीं कि आपने इसको दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ का लेकर के रख लिया, ये ऐसा नहीं। मैं आपको सही कीमत बताने वाला हूं कि किस कीमत में आप इसको लेकर के रख लें। उससे पहले आप जान लीजिए इस सिक्के की स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो सिक्के की जो स्पेसिफिकेशन है उसमें मेटल यूज़ किया गया है कॉपर निकल। जी हाँ, मेटल यूज़ किया गया कॉपर निकल। वेट है सिक्के का सिक्स ग्राम, साइज है सिक्के का ट्वेंटी सिक्स एम एम और शेप है सिक्के का सर्कुलर। सिक्के का जो ओवर साइड आप देख रहे हैं, ओवर साइड में आपको मिड में ये अशोक स्तंभ बना हुआ नजर आ रहा है। इसके नीचे हिंदी में सत्यमेव जयते, उसी के नीचे डिनोमिनेशन वन बना नजर आता है। हिंदी में भारत रुपया तथा इंग्लिश में इंडिया रुपी लिखा हुआ नज़र आ रहा है। सिक्के का रिवर्स साइड अगर आप देखें, सिक्के के रिवर्स साइड में आपको इंग्लिश में कॉमनवेल्थ पार्लियामेंट्री कॉन्फ्रेंस लिखा हुआ नज़र आता है, हिंदी में राष्ट्रमंडल संसदीय सम्मेलन लिखा हुआ नज़र आता है। मिड में आप देख रहे हैं संसद का पोर्ट्रेट तथा उसके ऊपर मिंटिंग ईयर और 1999, 1991 और उसके नीचे मिंट मार्क बना हुआ नज़र आता है, जो कि सिर्फ आपको इसमें सिक्के में देखने में और पहचानने में ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि ये सिंगल मिंट से जारी किया हुआ coin है, सिंगल मिंट से जारी किया हुआ है, तो उसमें आपको ज़्यादा सर्च करने की ज़रूरत नहीं है। कलकत्ता, नोएडा, हैदराबाद ये सब कुछ देखने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ और सिर्फ एक सिक्का मिलेगा जो बॉम्बे मिंट से ही जारी किया हुआ सिक्का होगा। और वो सिक्का आपको लेना किस कीमत पे है, अभी भी वर्तमान में ये सिक्का आपको आम चलन से मिल सकता है। और अगर आप कहीं से ख़रीदना चाहते हैं तो ये फ़ाइन कंडीशन में आपको सिक्का पंद्रह रुपये से लेकर के, फाइन कंडीशन में पंद्रह रुपये से लेकर के और बीएनसी कंडीशन में ये सिक्का सौ रुपये में आसानी से आज की डेट में भी मिल जाएगा। तो कोशिश करिए यूएनसी कंडीशन का सिक्का ही मिले, बट अगर नहीं मिल रहा है आपको तो फाइन कंडीशन या very fine, extra fine condition जो भी मिले वो सिक्का आप अपने पास में रख लीजिए। भविष्य में ये सिक्का आपको अच्छे खासे रिटर्न दे करके जाएगा, मैं ये हंड्रेड परसेंट कह सकता हूँ, क्योंकि ये सिक्का आप खुद ही समझ सकते हैं धीरे धीरे सिक्के कम हो रहे हैं और यूएनसी कंडीशन के सिक्के तो मिलते ही नहीं है, फाइन कंडीशन के तो मिल जाएंगे। यूएनसी कंडीशन का सिक्का कोशिश करिएगा आप अपने कलेक्शन में शामिल करिए, जो आपको अच्छे पैसे दे करके जाने वाला है। तो मैंने ये बताया आपको वन रुपी का एक ऐसा सिक्का जो आज की डेट में तो कम पैसे में है, मगर फ्यूचर में ये सिक्का हो जाएगा रेयर और आपको अच्छे रिटर्न दे करके जाने वाला है।
आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, शेयर करिए और साथ ही ऐसे वीडियो को पाने के लिए अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब। Thank you.